जय श्री श्याम। खाटू श्याम जी के इस वस्त्र के लिए कतार में रहते हैं विदेशी। आखिर क्या होता है बागा जानते हैं इस वीडियो में। यह एक पीले रंग का वस्त्र होता है जो बाबा के 365 दिन लिपटा रहता है। यह बसंती कलर का वस्त्र सिर्फ और सिर्फ बसंत पंचमी को बदला जाता है, ऐसा कहते हैं, सुना है और अपनी आंखों से देखा भी है। इस वस्त्र में, इस बसंती कलर के वस्त्र में इतनी ताकत होती है कि मुर्दा आदमी भी खड़ा हो जाए। इस वस्त्र में कोई भी तारा मोती की कारीगरी नहीं की जाती है, इसमें कोई भी जड़ी बूटी नहीं लगाई जाती है, सिर्फ और सिर्फ प्लेन रहता है। इसकी खासियत बस इतनी है, यह बाबा के 365 दिन लिपटा रहता है। प्रत्येक वर्ष की बसंत पंचमी को नया वस्त्र पहनाया जाता है, पुराने वस्त्र को बाबा के प्रेमियों को बांट दिया जाता है। यह कम से कम डेढ़ से 2 मीटर का होता है। इसकी महिमा यह है, अगर कोई व्यक्ति बीमार है, किसी के परेशानी है, कोई मर गया है, अगर उसके गले में इस वस्त्र को बांध दिया जाए, हाथ की कलाई में बांध दिया जाए तो मुर्दा आदमी भी खड़ा हो जाता है। इतनी ताकत है, यह सुना ही नहीं है, अपनी आंखों से देखा भी है। अगर किसी प्रेमी को चाहिए तो बसंत पंचमी के दिन खाटू धाम में मिलता है। एक छोटा सा टुकड़ा भी इसका बड़े-बड़े काम बनाता है। जय जय श्री श्याम। एक साल में उतरता है अंत वस्त्र। बसंत पंचमी, बसंत पंचमी पर बाबा श्याम, बाबा श्याम का पीत श्रृंगार होता है। इससे पहले उनके अंत वस्त्र उतारे जाते हैं। यही वह वस्त्र है जिसका आस्था की दृष्टि से काफी महत्व है। भक्तों का मानना है कि यह वस्त्र किसी वरदान से कम नहीं है। इससे संतान प्राप्ति, शादी, व्यापार, नौकरी, सुख शांति आदि मिलकर जीवन के सभी दुख दूर होते हैं। लोग इस वस्त्र के लिए कई दिनों से राह देखते हैं। पंचामृत से स्नान के बाद पहनते हैं पीत वस्त्र। बसंत पंचमी पर बाबा श्याम का विशेष श्रृंगार होता है। बाबा श्याम के शीश का पंचामृत से स्नान करवाकर फिर से पीले रंग का अंत वस्त्र पहनाकर उसके ऊपर पोशाक और पीले फूलों का श्रृंगार किया जाता है। भक्त लखदातार के इस मनोहारी रूप का दर्शन करने के लिए काफी लोग खाटू नगरी पहुंचते हैं।